हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं सरोज आ गया हूँ एक और नया वीडियो लेकर के, तो जिसके अंदर आप लोग देख सकते हैं cassette freehub को repair होते हुए। तो इस पर क्या हुआ है कि मेन प्रॉब्लम जो मेन स्प्रिंग ही होता है वही टूट गया है। तो ये टूटने के बाद कभी नहीं repair होता है, बहुत जगह बोल देता है कि ये repair नहीं होने वाला। तो क्या ऐसा जुगाड़ लेकर के आए हैं, एकदम cassette freehub जो है पूरा एकदम नया जैसा बन जाता है। वीडियो को एक जरा भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि वीडियो के अंदर कॉम्प्लिकेटेड वाली काम हो रही है जो कि वीडियो के अंदर आप लोगों को दिख जाएगा। तो वीडियो को एक जरा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए कर लेते हैं बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट। तो जैसे कि इस साइकिल को आप लोग देख सकते हैं जो कि कार्डियक के तरफ से आता है एक सी नाइन हंड्रेड का मॉडल पे। तो इस पर क्या हुआ ऐसा कि आप लोगों को देख सकते हैं सामने से जो कि Free wheel जो है अंदर से जैम हो चुका है। तो इसको Free wheel नहीं कहा जाता है, इसको cassette स्पॉकेट कहा जाता है या freehub कहा जाता है। तो ये क्या हो रहा है कि पैडल मारते ही संग पूरा सामने की तरफ चेन को खींच ले रहा है। देख सकते हैं Free wheel जो है पूरा एकदम जैम हो चुका है। freehub के अंदर जो है पूरा खराब स्थिति है, आप लोगों को आगे चल करके देखने के लिए मिल जाएगा। तो उससे पहले यहाँ पे जो है हम ना व्हील वगैरह सारा कुछ यहाँ पे खोल लेते हैं, उसके बाद आप लोगों को जो freehub खोलने का तरीका भी यहाँ दिखा देते हैं। तो ये freehub cassette जो होता है, cassette ऐसे नहीं खुलता है। cassette के लिए दो स्पेशल सा टूल लगता है, जो कि आप लोग नॉर्मल Free wheel रेंज भी लगता है और एक चेन टूल भी लगता है इस टाइप का। तो ये जो आप लोगों को अगर चाहिए तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप लोगों को ऑनलाइन से बाई कर लीजिएगा। सबसे पहले यहाँ नॉर्मल Free wheel ओपनर को लगाएंगे, उसके बाद चेन टूल जो होता है उसको Free wheel में लगा लेंगे इस तरीके से इस पॉकेट से। उसके बाद स्लाइडिंग से नॉर्मली सारा कैसेट्स यहाँ पे निकल जाएगा एक के बाद एक। तो देख सकते हैं पूरा अपना खुल चुका है। तो चलिए freehub के ऊपर से cassette को हम लोग निकाल लेते हैं एक के बाद एक। तो यहाँ पे देख सकते हैं टूल्स को मैंने सबसे पहले यहाँ हटा लिया, उसके बाद cassette पूरा सेट ही अपना उठा करके बाहर लेकर आ चुके हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अंदर क्या स्थिति है। इसको फ्री करने के लिए बंदे ने क्या किया था कि अंदर ग्रीस डाल दिया था, या पता नहीं कोई टेक्नीशियन इस पर डाल दिया होगा, ये मुझे नहीं पता। तो freehub को खोलने के लिए सबसे पहले यहाँ पे एक्सेल वगैरह सारा कुछ निकाल लेना पड़ेगा। तो देख सकते हैं ये सील्ड बेयरिंग वाला एक्सेल है, तो इसको निकाल लिया हम लोग। तो अंदर देख सकते हैं कैसा स्थिति है, पूरा एकदम गंदा सा। तो इसको सबसे पहले क्लीन करेंगे तभी आप लोगों को मैं दिखा पाऊंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्लीन मैंने कर लिया। तो देख सकते हैं इसको बेयरिंग केज कहा जाता है, इसी के ऊपर बेयरिंग जो रहता है ऊपर वाला एक्सेल वाला या बॉल सारा कुछ इसी के ऊपर रहता है। यही होता है freehub का मेन नट, जिसके ऊपर जो अपना freehub टाइट होता है और ढीला होता है, इसी के वजह से। यहाँ पे देख सकते हैं दो घाट बना हुआ है, इसी का मदद से यहाँ पे स्पेशल से एक टूल आता है जिसके मदद से आप लोग खोल सकते हैं। अगर नहीं है तो आप कैसे खोलेंगे, तो यहाँ पे इस टाइप से ठोक करके आपको खोल लेना पड़ेगा। तो ये बहुत ज्यादा ही टाइट किया हुआ रहता है और उल्टा थ्रेड का होता है, तो खुलते टाइम ये क्लॉक वाइज खुलेगा और टाइट करते टाइम एंटी क्लॉक वाइज। तो देख लीजिएगा किस तरीका से मैं यहाँ खोल रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ठोक करके, जो कि क्लॉक वाइज ठोक करके मैं यहाँ पे खोल ले रहा हूँ। तो इसी तरीका से आप लोगों को भी खोल लीजिएगा, थोड़ा सा टाइट होता है। और क्या होता है कि आप लोग खुलने के बाद आप लोगों को मैं एक चीज़ दिखा दूंगा जो कि आप लोगों को पता चल जाएगा उस टाइम पे।
तो यहाँ देख सकते हैं मेरा कप जो है पूरा ढीला हो चुका है, उसको क्या करना है, ऐसे ही घुमा घुमा के खोल लेना है। तो उससे पहले जो कि जितना भी बॉल वगैरह रहता है उसके अंदर ग्रीस वगैरह रहता है, तो वो रोटर पे जा कर के ना गिरे और रोटर ख़राब ना हो, तो इसीलिए देख सकते हैं इस तरीका से अपना एक कपड़ा बिछा लेते हैं ताकि अपना सारा कुछ जो है उसी पे गिरे। आप लोग कपड़ा पेपर कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन करना पड़ेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे freehub जो है पूरे तरह से मेरा हाथ पे आ चुका है निकाल करके, और अंदर देख सकते हैं कितना रस्ट से भर चुका है और सारा कुछ गंदा हो चुका है। तो एक एक पार्ट यहाँ से सारा कुछ निकाल लेंगे। और मेन क्या दिक्कत हुआ वो भी मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं मेन स्प्रिंग, जिसके वजह से यहाँ पे अपना freehub काम करता है सही से। और एक चीज़ दिखा दूं, यहाँ पे देख सकते हैं मेन जो कप होता है उसके अंदर यहाँ पे ठोकने के वजह से थोड़ा सा उभर के बाहर आ चुका है, इसको भी अपना घिसना पड़ेगा, जो कि अपना बाद में दिखा देते हैं। तो उससे पहले देख लीजिएगा ये वाला जो स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग हम लोगों को जुगाड़ यहाँ पे करना है। तो उससे पहले सारा कुछ यहाँ बढ़िया से क्लीन कर लेना। तो देख सकते हैं यहाँ पे बढ़िया से मैंने क्लीन कर लिया और सारा पार्ट्स भी आप लोगों को मैं यहाँ पे दिखा दूं क्या क्या रहता है इसके अंदर।
तो सब
सबसे पहले देख लीजिएगा एक बैरल रहता है जो कि यहाँ पे freehub का काम कराता है सारा कुछ का। और दिखेगा आपको दो टीथ यहाँ पे जो कि अपना Free wheel को पावर देता है या freehub को जो बोलिएगा पावर देता है इसी के वजह से। और यहाँ पे देख सकते हैं मेन कप जिसको आप लोगों को बताए थे मैंने कि यहाँ जो ठोकने की वजह से उभर गया था, अभी आप लोग चेक कर लीजिएगा इसको जो है मैंने ग्राइंडर से घिस घिस करके पूरा एकदम लेवल कर दिया ताकि अपना जो है ये फ्रीली काम करे। और देख सकते हैं तीन स्पेसर यहाँ पे दिया हुआ है जो कि आप लोगों का ये freehub को ढीला और टाइट करने पे मदद करता है। और जो टीथ जो है यहाँ पे इस तरीका से लगा हुआ रहता है। तो ऐसा ही स्प्रिंग अपना यहाँ बनाना पड़ेगा, तो उसके लिए अपना कुछ ना कुछ जुगाड़ करना है। तो देख सकते हैं एक स्प्रिंग मैंने ले लिया है, तो ये स्प्रिंग मुझे कहाँ से मिला वो भी मैं बता देता हूँ। ये क्विक रिलीज के अंदर रहता है इस टाइप का स्प्रिंग, उसी को अपना यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। अगर ये नहीं होता है तो आप लोग कहाँ से क्या कर सकते हैं वो भी मैं बता देता हूँ। तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पे गियर केसिंग को मैं दिखा रहा हूँ, गियर आउटर केबल। तो इसको अगर छिलिएगा तो इसके अंदर से लंबा सा स्टील वायर निकल के आएगा, तो उसको भी इसी तरीका से राउंड शेप में करके आप लोग लगा सकते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ चेक कर लीजिएगा, यहाँ पे आप लोगों को एक घाट दिख रहा होगा छोटा सा पतला सा, आगे चल के और क्लियरली भी दिख जाएगा। मैं अभी समझाने के लिए बस ऐसे ही आप लोगों को दिखाया हूँ। तो इसके ऊपर आपको स्प्रिंग नहीं लगाना है, इसको छोड़ करके आपको दोनों साइड से छोड़ करके इसको बीच में रख करके आपको स्प्रिंग तो लगाना है। तो देख सकते हैं मैं इतना साइज का नाप लिया हूँ, स्प्रिंग जो है मैंने क्विक रिलीज वाला लिया था। तो उसको क्या करना है, यहाँ पे अपना काट लेना है इतना साइज का ही। तो इतना साइज का भी काट लेते हैं, उसके बाद बना लेते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मैंने स्प्रिंग को काट लिया है इतना साइज का, इस टाइप का गोल सा बना लिया है। तो आपको अगर गियर वायर वाला बनाना है तो उसी टाइप से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बैठा करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि देखिएगा अभी सही से नहीं काम कर रहा है। और यहाँ पे सिर्फ मैं घाट दिखा रहा हूँ कि आपको स्प्रिंग किस तरीका से लगाना है। तो देख सकते हैं दोनों साइड से आप लोगों को स्प्रिंग का मुंह दिख रहा होगा, इसी तरीका से आपको स्प्रिंग बैठाना है। तो स्प्रिंग को देख सकते हैं मैं और छोटा गोल कर लिया हूँ, उतना ही साइज का है लेकिन गोलाई में उसको छोटा कर लिया ताकि ये प्रेस ज़्यादा करे, इसका टेम्पर ज़्यादा रहे।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं स्प्रिंग बैठा लिया हूँ, पहले ही आप लोगों को स्प्रिंग बैठाने दिखा दिया था, अभी टीथ बैठाने दिखा दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं स्प्रिंग को बैठाने के बाद कोई भी नुकीला चीज़ से इस टाइप से अगर स्प्रिंग को बाहर की तरफ खींचते हैं तो इसके बाद अपना टीथ आप लोग आसानी से बैठा सकते हैं। तो देख लीजिएगा किस तरीका से मैंने यहाँ पे टीथ को बैठा रहा हूँ। तो अभी देख सकते हैं क्लिक करते ही यहाँ पे टीथ बैठ जाएगा। अभी चेक कर लीजिए टीथ एकदम सही से काम कर रहा है। तो चलिए अभी बैरल को जो है बैठाने का तरीका यहाँ पे दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं इस टाइप से अगर यहाँ पे डायरेक्ट आप लोग बॉल को लगा लेते हैं तो आप लोगों का क्या दिक्कत आ सकता है, बाद में चल करके यहाँ पे देख सकते हैं जो टीथ है वो आकर के यहाँ पे टच हो रहा है। तो ये क्या करेगा, फिर आपका सारा बॉल को गिरा देगा। तो बॉल जो है यहाँ पे डायरेक्ट लगा लेना है। कहाँ लगता है वो पूरा आपको क्लियर थोड़ा देरी के बाद में दिख जाएगा। अभी आप लोग देख लीजिए ग्रीस को किस तरीका से लगाना है। ग्रीस यहाँ पे ज़्यादा आप लोगों को देना नहीं है, क्योंकि ये ग्रीस ज़्यादा दीजिएगा तो आपको एक्चुअल जो cassette का साउंड है वो नहीं आने वाला है। और cassette का सबसे ज़्यादा मज़ा वही है कि उसका साउंड जो आता है वो अच्छा लगता है सुनने में। तो देख सकते हैं पहले मैंने ग्रीस को डाला, उसके बाद एक पतला सा पेचकस के मदद से यहाँ पे ग्रीस जितना भी एक्स्ट्रा है उसको काट करके मैं यहाँ पे निकाल दे रहा हूँ, ताकि यहाँ पे ज़्यादा ग्रीस नहीं हो। बॉल साइज यहाँ चेक कर लीजिएगा, जो कि वन एट का बॉल यहाँ पे लगता है। बॉल को एक एक करके यहाँ पे बैठा लेना है पूरा एकदम बढ़िया से। और उसके बाद क्या करना है कि एक बॉल आपको छोड़ देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक बॉल छोड़ करके सारा बॉल मैंने लगा लिया है और कहाँ पे बैठाया है ये भी आप लोगों को अभी बढ़िया से दिख रहा होगा। उसके बाद अपना बैरल पे भी थोड़ा बहुत ग्रीस यहाँ पे लगा लेना है। यहाँ पर भी ज़्यादा ग्रीस आपको लगाना नहीं है, हल्का हाथों से यहाँ पे ग्रीस को लगा लीजिएगा। उसके बाद पूरे सब जगह पे स्प्रेड कर दीजिएगा, लेकिन जहाँ पे टीथ बैठेगा वहाँ एक जरा भी ग्रीस नहीं डालिएगा। तो अपना यहाँ ग्रीस लग करके कंप्लीट हो चुका है और नीचे का साइड बॉल भी लग चुका है। तो आप देख लीजिएगा बैरल को किस तरीका से बैठाते हैं। तो एक साइड से टीथ दबा करके इस टाइप से यहाँ पे अगर हल्का सा भी प्रेस कीजिएगा तो यहाँ पे आसानी से ये टीथ अंदर की तरफ आ जाएगा और जो है बैरल बैठ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ध्यान से देख लीजिएगा, साउंड भी सुनाई दे रहा होगा। स्पेसर आपको किस तरीका से यहाँ पे लगाना है, तो तीन स्पेसर अपना था निकला हुआ, तो एक ही स्पेसर यहाँ पे डालेंगे, ज़्यादा स्पेसर यहाँ पे डालेंगे नहीं। सबसे पहले अपना देख देख करके डालना है कितना कितना लगेगा। तो बॉल देख सकते हैं मैं ऊपर वाला किस तरीका से लगा रहा हूँ। ये तरीका सबसे इजी है। पहले स्पेसर डाल दिए तो अपना उसके बाद बॉल को डालेंगे तो वो जा करके अपने जगह पे अपने आप बैठ जाएगा। उसके बाद अगर नहीं बैठता है तो ऐसे ही कोई नुकीला चीज़ से आप बैठा सकते हैं आराम से। तो देख सकते हैं अपना सारा बॉल यहाँ पे एक के बाद एक अपना बैठ चुका है। एक ही बॉल बच रहा था तो यहाँ पे एक बॉल भी अपना यहाँ डाल दिए। उसके बाद सारा बॉल अपना बैठ चुका है। यहाँ पर भी मैंने एक बॉल कम डाला है। तो क्यों कम डाले हैं इसको, ये घूमने के लिए इसको जगह चाहिए होता है, इसीलिए एक बॉल यहाँ पे कम डाले हैं ताकि ये फ्रीली घूमे। तो चलिए अब देख लेते हैं मेन कप को किस तरीका से लगाना है। तो एक चीज चेक कर लीजिएगा, यहाँ पे स्पेसर मैं दोनों पीस ही अपने हाथ पे ही रखा हूँ ताकि आप लोगों को ये विश्वास हो कि मैं स्पेसर नहीं लगा रहा हूँ, एक ही स्पेसर मैंने यहाँ पे डाला है। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, आपको ऊपर से प्रेस नहीं करना है, सिर्फ हल्का हाथों से एंटी क्लॉक वाइज इसको घुमाते जाना है, तभी जाकर के ये जो है टाइट से बैठ जाएगा। तो अपना हाथों से ये भी टाइट करना है, आपको कोई भी ठोक करके नहीं टाइट करना है। उसके बाद चेक कर रहे हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे जैम हो रहा है।
फिर इसको रिटर्न खोलेंगे हम लोग, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को समझाना था, अगर स्पेसर आप लोग कम देते हैं उस टाइम अपना freehub जो है जैम हो जाता है, उसको जगह नहीं मिल पाता है, इसीलिए ये जैम कर देता है। और अगर ज़्यादा स्पेसर डाल देते हैं तो जो freehub है वो ओबलिंग करने लगता है, टेढ़ा मेढ़ा घूमने लगता है, उस पर ढक रहता है और ये जो बाद में चल करके फिर आपको दिक्कत दे सकता है, इस freehub को फिर से खराब कर सकता है। इसीलिए जितना वाशर का जरूरत है उतना ही वाशर दीजिएगा। देख सकते हैं मैं यहाँ पे एक वाशर और डाला हूँ, उसके बाद फिर रिटर्न से इसको टाइट कर रहा हूँ। तो ऐसे ही देखते जाना है और टाइट करते जाना है। तो अपना यहाँ देख सकते हैं फ्रीली कितना अच्छा घूम रहा है और साउंड भी बहुत ही अच्छा आ चुका है। तो अभी जो है इसको परफेक्टली ठोक करके यहाँ पे टाइट करना है, कंप्लीट यहाँ पे टाइट कर लेना है। cassette को भी बिठाने का एक सही तरीका होता है जो कि मैं आगे चल करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो उससे पहले यहाँ पे आप लोग एक्सेल वगैरह को फिटिंग कर लेते हैं। कैसेट्स पे ऐसा छोटा छोटा आप लोग घाट बना हुआ देख सकते हैं, तो उसमें से एक बड़ा घाट होता है, तो वो दोनों पे ही आपको दिखेगा, बैरल पे भी और कैसेट्स पे भी। तो उसी बड़ा घाट पे घाट मिला करके आप लोग जो है इसको बैठाइएगा तो ये एक ही बार में सही तरीका से यहाँ पे बैठ जाएगा। तो चेक कर लीजिएगा, यहाँ पे मैं उसी तरीका से यहाँ पे बैठाया हूँ जो कि मेरा एकदम सही तरीका से बैठ चुका है। और छोटा वाला जो होता है उस पर भी ऐसा ही घाट बना हुआ रहेगा, उसको भी हम लोग इसी तरीका से बैठाना है। और उसके बाद यहाँ पे मेन वाला जो नट होता है उसको बैठा करके अपना यहाँ Free wheel ओपनर टूल से यहाँ पे टाइट कर लेंगे बढ़िया से सिलाई रेंज का मदद से। इसको क्या है फुल टाइट आपको करना पड़ेगा, ये नॉर्मल Free wheel जैसा नहीं टाइट होता है खुद से, यहाँ पे आपको टाइट करना पड़ेगा। बहुत ही बढ़िया से यहाँ पे टाइट कीजिएगा जो कि बाद में ना खुले। तो देख सकते हैं यहाँ पे अपना जो है क्विक रिलीज वगैरह सारा कुछ यहाँ पे लगा लिए हैं। अब पीछे वाला चक्का यहाँ पे बैठा लेंगे और बढ़िया से टाइट कर लेंगे। तो वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। आपको और किस तरीका का वीडियो देखना है ये भी बता सकते हैं। और वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल करके रख लीजिएगा, ताकि साइकिल से रिलेटेड कुछ भी वीडियो आए तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो ये cassette में साउंड कैसा आया ये आप लोग चेक कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया फुल वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं किसी और वीडियो पर।